देव भूमी उत्राखंड में इस्तित सितला माता मंदिर जो की हलद्वानी सहर से आपके 7.5 किलोमेटर पहार की तरफ को जाने वाली रास्ते में बिलकुल बाएं हाथ पर पड़ता है और वहाँ पर इसका भव्य मंदिर आपको उसकी भव्यता का आंकलन इस बात से कर सकते है कि आप इसमें देखें तो जहां एक और प्रमपरा का प्राचीर मंदिरों की संखला है तो वहीं दूसरी और आपको आधुनिक मंदिर का एक इस्ट्रक्चर भी दिखाई देता है आपको अच्छाई बंदर आरे बंदर के द्वारा पर साथ चीन लिया गया है स्वच्छ भारत समरद्ध भारत की अवधारना को भी है पर दर्साने का प्रियास किया है परेटकों से और सरधालों से निवेदन है कि वे इसका प्रियोग अवस्य करें छुट्टी का दिन या त्योहारों का दिन हर एक के लिए सुखदाई और नया एडवेंचर करने का दिन से इतला मता मंदिर में हरियारी और सबसा भाई साथ दिखाए तेरी पूरों की कटिंग हो रहे है से इतला मता मंदिर में आपको स्वागा थे आपको सीमिया नया तौर साथ यहां प्राचिन साली के भी मंदिर है प्राचिन साली का सेवलिंग आप देख सकते हैं मंदिर परिसर में इस तरह से मूर्टियां बनी हुई है जो प्रमप्रगत नकासी का सरोसेष्ट उधारण है प्रमप्रगत साली को जीवन्त रखने का उधारण आप सीतला मता मंदिर में देख सकते हैं प्राचिन पत्थरों की नकासी और पत्थरों को आपस में जोडने की कला चूने और पत्थर को मिला कर बनाई गई है जो कि यहां पर सरव्याप्त होते हैं आसानी से मिल भी जाते हैं प्राचिन मंदिर में यह कला आपको भव्य रूप में दिखाई देती हैं पत्थरों को आपस में चूने से जोड़ा जाता था और इसके पच्चात इसकी छत जो है इस्थानी पत्थरों से बनती थी जिसे पाथर कहा जाता है छतों की बिसेस्ता अपने आप में सारे देश में अनूठी हैं धालदार पाथर के बने हुए मकान यहां घर भी पाथर के बना जाते हैं और मंदिर के छतें भी हैं मा के दरवार में आकर के नकेवल परसर में लोगों को शांती मिलती है बलकि लोग यहां पर अपने आपको पहचानने के लिए भी अध्यात्म को की ओर आकस्ट होने के लिए भी यहां पर आते हैं और नवरात्रों के आउसर पर या त्योहारों के आउसर पर यहां पर अच् मंदिर परिषर हलदवानी से साथ किलमते कि बोड़ी परिस्थितर ही हलदवानी से पहाडों के लाँने वाले मारAK पर यहो मंदिर परिसर में हरी आली चहुर दिखाई दे सकती है मंदिर परिसर का भव्य प्रांगा और छोट divid चोटे मंदिरों का समोह उत्राखंड के देव भूमी मंदिरों में एक देवी मंदिर से इतला माता मंदिर में लोग बाहर से परेटकों के रूप में भी आते हैं और इस्थानिय लोग भी यहां पर आकर के ना केवल स्षधा से सीशनवाते हैं बलकि अपने आपको यहां पर इस पहारी परिवेस में हितला माता मंदिर में लोगों की आस्था का प्रिटीक इन चुन्नियों को देख सकते हैं जो कि कहीं न कहीं लोगों की आस्था और स्ध्धा को दर्साता है मांता मंदिर से अगर पहाडों की ओर निहारा जाए तो इस तरह से उंच-उंची चोटियां दिखाई देती हैं जो कि पराता काहल में अपने आप में हरियाली से लबालब और परियाटकों के आकरसान का केंदर भी बनी हुई है पहाडों की चड़ाई एक तरफ लोगों का दम फुला देती है तो लोगों की सामर्थ की परिक्षा भी लेती है अलग अलग जगह से लोग परियाटक के रूपे हैं यहां आते हैं छुटियों का आनंद लेने के लिए भी लोग यहां पर पहुंसते हैं तो मय्या को सीष जुकाने के लिए भी लोगों का यहां आगमन लगातार बना रहता है। पहाडियों के बीच में हरिभरी वादियों के साथ स्थाप्पित किया गया है सित्ता मता मंदिर। परिवार सहित लोग यहां पर आते हैं सद्धा के सीष नवाने के लिए। जंगल है तो जानोरों का खत्रा भी है इसलिए अकेले ना आए।